हलो दोस्तों मिंतारा सोई में आपका स्वागत है आज मैं बना रही हूं कच्चे आलू से नास्ता जो बहुत टेस्टी बहुत क्रिस्पी बनेगा प्लीज वीडियो पूरा देखी जिसे बनाने के लिए हमने लिये तीन कच्चे आलू उन्हें छील करके रख लिया है अब हम आलू को ग्रेट करेंगे हमने आलू को बाला नहीं है यह हमारे कच्चे आलू है तीन आलू है आज मैं अपने बेटे के जनम दिन में यह सुवह सुवह नास्ता बनाया था क्योंकि आज मेरे बेटे का जनम दिन था तो ऐसा नास्ता उसे बहुत पसंद है जो आलू से बने तो उसी के लिए आज मैंने ये नास्ता बनाया था बहुत क्रिस्पी और टेस्टी प्लीज वेडियो पूरा देखिए सबी आलू को हम ग्रेट कर लेंगे ये आलू का नास्ता बहुत क्रिस्पी बनता है अंदर से सॉप्ट और बाहर से क्रिस्पी बनेगा अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सस्काइब नहीं किया ता प्लेज मेरा चैनल सस्काइब कीजिए और कमेंट करके ये भी बताना कि मेरे वीडियो आपको कैसे लगते हैं सबी आलों को हम ग्रेट करके रख लेंगे ये नास्ता बहुत जल्दी बन जाता है बनाने में ज़्यादा टैम नहीं लगता है ना कोई तयारी करना पड़ता है अगर कुछ ना सूझे आपको सबस बनाना और बहुत कम तेल में नास्ता प्राय भी हो जाता है अब आलू हमारे ग्रेट हो गए हैं अब हम इसे पानी में डोबा करके रख देंगे जिससे आलू का कलर खराब ना हो अब इसे रख देंगे साइड में रखेंगे कड़ाई कड़ाई में डालेंगे तेल जब तेल गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे एक चमच जीरा, हरी मिर्ची, अद्रक तेल, ये सफेद तेल डाला एक चमच इससे जो नास्ता बनेगा अंदर से बहुत क्रिस्पी लगेगा खाने में एक कटोरी डालेंगे पानी और आधी कटोरी, एक कटोरी और आधा कटोरी हमने पानी डाला है जब पानी गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे मसाले, हल्दी, नमाक और लाल मेर्च और धनिया जब पानी में अबाल आ जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे चावल का आटा आज हम चावल की आटा और कच्चे आलू से नास्ता बना रहे हैं सबसे पहले डालेंगे आलू जो हमने ग्रीट करके रखी थे आलू को हम अच्छे से निचोड देंगे जब पानी में ओबाल आ जा तबही आलू डालना आलू को डाल करके हम एक मेड़े तक पकाएंगे गरम पानी में उसके बाद डाल देंगे एक कटूरी चावल काटा जस कटूरी से हमने नाब करके पानी लिया था उसी कटोरी से नाप करके हमने चावल काटा लिया था एक कटोरी और आधी कटोरी हमने पानी डाला है और एक कटोरी डाला है चावल काटा मतलब डेड़ कटोरी पानी और एक कटोरी चावल काटा इसे अच्छे से मिलाएंगे चावल काटा डालने से नास्ता बहुत क्रिस्पी बनता है इसकी जगह आप सूजी भी डाल सकते हैं पर चावल काटा से नास्ता जो बहुत क्रिस्पी बनता है अब इसे मिलाएंगी अब इसमें डालेंगी हम हरी धन्या पत्ती इसे भी मिलादेंगी गैस बंद करके इसे एक दो मिनट के लिए ढख देंगे दो-तीन मिनट हो जाएंगे उसके बाद इसे थाली में डालेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे तब तक बनाएंगे एक टेस्टी चटपटी सी चटनी नास्ता के खाने के लिए में बहुत सारा धनिया पत्ती काट लिया है लेंगे मिक्सी कजार उसमें डाल लेंगे धनिया पत्ती डालेंगे जीरा नमक लाल मिर्च काला नमक हेंग लेसुन हरी मिर्ची डाल देंगे दो हद रख एक चमच डालेंगे इसमें बिनेगा है दो चमच डालेंगे दही अगर आपको दही नहीं पसंदे तो इसकी जग़ा पानी डाल सकते हैं थोड़ा सा पानी डाल करके बहुत अच्छी चटनी बन जाती है बहुत टेस्टी लेव हमारी चटनी पिसका तयार है हरी चटनी जो ये नास्ता के साथ में बहुत अच्छी लगती है हमारी चट्मी बन गई है अब हम जो आलू और चावल की आटा का बनाया था उसका नास्ता बना लेंगे उससे अच्छी से मसलेंगी थोड़ा थोड़ा जब गरम होगा तभी मसलेंगे जिससे चावल का आटा अच्छी से सोप्ट हो जाए अब आपको जिस अकार में नास्ता बनाना हो जैसा भी आपको पसंद हो पर हमारे बच्छों को ऐसा बोल जैसा नास्ता ज्यादा पसंद है इसलिए हम ऐसा बना रहे हैं ये बनाने में बहुत सारल है ऐसा नास्ता ये एक बार तो आप भी जलू ट्राइ करना आपके बच्छो को बहुत पसंद आएगा अब सभी नास्ता को मैं इसे बना करकी रख लेंगे पहले कितनी आराम से बन रहा है कोई इसमें बनाने में कोई परिशानी नहीं आ रही है देखो आलू और चाल काटा अच्छे से पक गया है अब पूरा नास्ता इसी ही बना करके हम रख लेंगे अब हमारा नास्ता बन गया है अब हम रखेंगे कड़ाई तेल गरम कर लेंगे जब तेल गरम हो जाएगा उसमें हम ये नास्ता को फ्राइगे इस नास्ता को फ्राई करने में बिल्कुल तेल नहीं लगता है जादा क्योंकि ये नास्ता पहले से अंदर से पका हुआ है और गर्स को हम मीडियम करके तलेंगे जितनी ज़्यादा गर्स को मीडियम करके तलेंगे उतना ही नास्ता हमारा अंदर से और बाहर से अच्छे से क्रिस्पी होगा इसे अलट पलट करके अच्छे से तलेंगे अब हमारा नास्ता तल गया है अब हम इसे निकाल लेंगे और दुबारा दूसरा नास्ता तलेंगे अब देखो कच्चे आलू से कितना ज़्यादा टेस्टी नास्ता बनता है अब हम दूसरी बार भी तल लिया है जो हमारा नास्ता बचा था इसे आप सॉस या चटनी के साथ परूसिए कि मेरे बेटे चोटे या तो इसलिए उन्हें सॉस के साथ खाना ज़्यादा पसंद है पर अगर बड़े हैं तो उसे आप जो हमने चटनी बनाई उसी चटनी के साथ परूसना दिखो हमारा नास्ता बन गया है अब हम परोश देंगे इस नास्ता को आप गर्मा गर्म इंज्वाइ की लिए और एक बार तो जरूर ट्राइ करना इस नास्ता को हमने सौस के साथ परोशा है देखो यह नास्ता कितना ज़्यादा अंदर से भी सिखा है और बाहर से भी इस नास्ता को गर्राइब एक बार बनाओगी तो आपके बच्चे बहुत खोस हो जाएंगी हमारा आलू और चाल के आटा का नास्ता बन कर तयार है फिर मिलेंगी एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई झाल को जाएंगी